महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी में सीट शेयरिंग को लेकर एक नाम जो चर्चित रहा वो वंचित बहुजन आघाड़ी का। prakash ambedkar की पार्टी क्या महाविकास आघाड़ी के साथ लोकसभा चुनाव में कोलिजन करेगी, इस पर कई सवाल उठते रहे। पहले VBA ने 8 कैंडिडेट्स की लिस्ट जाहिर की थी, उसके बाद अब 11 कैंडिडेट्स और अनाउंस कर दिए हैं। तो ऐसा लग रहा है कि VBA जो है अब ऑफिशियली महाविकास आघाड़ी से एग्जिट कर चुकी है और कोलिजन होता नहीं दिख रहा है। इन सभी मुद्दों पर बात करने के लिए महाराष्ट्र प्रदेश की जो प्रेसिडेंट है VBA की, रेखा ठाकुर जी, वो हमारे साथ जुड़ रही है। मैडम, 11 कैंडिडेट्स और सामने आए हैं। ऐसा लग रहा था कि महाविकास आघाड़ी के साथ बातें चल रही है, भले ही विदर्भ के कैंडिडेट्स दिए गए हों, लेकिन आगे नेगोशिएशन हो सकता है। लेकिन कल एक और लिस्ट आई है जिसके बाद अब लग रहा है कि कोलिजन खत्म।
नहीं, ऐसा तो अभी ऑफिशियली हमने डिक्लेयर नहीं किया है कि कोalition ख़त्म, ऐसा हुआ नहीं है। उसका ऑफिशियल निर्णय अभी होना बाकी है, अभी तक तो हुआ नहीं है। और अभी भी इसमें कुछ वाया मीडिया निकल सकता है। हाँ,
मतलब आप बोल रहे हैं कि बीच का कोई रास्ता निकल सकता है, लेकिन अभी तक की जो चर्चा हुई है उसमें क्या ऐसी चीज VBA को खटकी या गलत लगी जिस वजह से अभी तक ऑफिशियली ये सीट शेयरिंग नहीं हो पाई?
पहली बात तो ये है कि ये सब तो पहले आ चुका है, ये सब इसके बारे में अभी मैंने फिर से बात करने की ज़रूरत नहीं है। पूरा हिस्ट्री सबके सामने है कि महाविकास आघाड़ी के बहुत सारे मीटिंगें होती रही, उसमें सब मीटिंगों में VBA को बुलाया नहीं गया और उनका खुद का, यानी कि तीन पार्टी जो उसमें थी उनका खुद का टाई था अनेक जगहों पर, और इसलिए बातचीत आगे गई ही नहीं है। और इसमें गलतफहमियां बहुत मीडिया को साथ में लेकर गलतफहमियां फैलाई जा रही है। प्रॉपरली प्रस्ताव ना हमने दिया था ना उन्होंने भी कुछ हमें प्रस्ताव दिया है।
कल जो कैंडिडेट्स अनाउंस हुए हैं उसमें एक नाम आ रहा है ex IPS officer Abdul Rahman साहब का। धुले से इनको कैंडिडेट बनाया गया है। माना जा रहा है कि CA के चलते इन्होंने ये सर्विस जो है पुलिस सर्विस वो छोड़ी थी। क्या मकसद है इनको टिकट देने का?
देखिए, एक तो पार्टी ने पहले ही जाहिर तौर पर अनेक बार कहा है कि यहाँ के जो अनेक वंचित समूह हैं उनको नुमाइंदगी दी जानी चाहिए और महाविकास आघाड़ी के सामने भी एक प्रस्ताव हमने रखा था कि 48 सीटों में से मिनिमम 3 मुस्लिम कैंडिडेट हमने देने चाहिए और इसके बारे में हमने एक पोजीशन लेनी चाहिए। हमारी कोशिश है कि जिनका इमेज साफ सुथरा है और जो समाज के लिए काम करते आए हैं, ऐसे अच्छे कैंडिडेट्स देना चाहिए। और अब्दुल रहमान एक ऐसे शख्स है कि जिन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ किया है और IPS अधिकारी और वो शायद IG भी हुए थे और ये CAA के जो मसला था उस मसले पर उन्होंने एक पोजीशन ली और इसके लिए उन्होंने इस्तीफा दिया। मेरे ख्याल से इतने हाई लेवल का अधिकारी इस कारण, ऐसे एक सामाजिक कारण राजीनामा देने का यानी कि इस्तीफा देने का ये शायद एकमेव मौका होगा। उनकी प्रतिमा बहुत ही मुसलमानों में और ख़ास करके इंटेलेक्चुअल मुसलमानों में बहुत ही हाई है। उन्होंने बहुत पुस्तक बुक्स भी लिखे, किताबें भी लिखी हुई है और एक अच्छा कैंडिडेट देने की हमारी कोशिश है, इसलिए उनका चुनाव हुआ है।
साथ ही साथ जो मुद्दा उठा रहा है वो ये कि वंचित बहुजन आघाड़ी जब भी इंडिपेंडेंट स्टैंड लेती है, जैसे कि अब सामने आया कि जैसे निर्भय बनो जो एक ग्रुप है पुणे में, उन्होंने पत्र लिखा है prakash ambedkar जी को। जितेंद्र आव्हाड ये बात कहते रहे हैं कि अगर VBA साथ में नहीं आती सिलेक्शन में तो एक तरह से संविधान के साथ ये बहुत बड़ा धोखा होगा।
इसके बारे में मुझे ऐसे लगता है कि निर्भय बनो बहुत एक छोटा संगठन है और इस पर हमारे जो प्रवक्ता हैं मीडिया के, उन्होंने प्रतिक्रिया ऑलरेडी दी है और इसकी प्रतिक्रिया मुझे देने की ज़रूरत नहीं है।
जैसे वंचित बहुजन आघाड़ी एक स्वतंत्र पक्ष है, जब वो अपने कैंडिडेट्स डिक्लेयर करते हैं तो ये MVA को डैमेज करने के लिए किया गया ऐसा जो धारणा बताई जाती है, तो उसके बारे में क्या?
हम अपनी राजनीति कर रहे हैं, किसी को डैमेज करना ये हमारा मकसद नहीं है। यहाँ बीजेपी और मोदी गवर्नमेंट को हराना, ये अहम मकसद है। और दूसरा मकसद यहाँ की राजनीति में जो वंचित घटक है उनको नुमाइंदगी देना, ये हमारा दूसरा मकसद है और इसके लिए हम काम कर रहे हैं। ऐसे आरोप तो होते रहेंगे।
बिल्कुल, आप कह सकते हैं कि वंचित बहुजन आघाड़ी ने 2019 में जो रोल निभाया था वो इम्पोर्टेंट है। कांग्रेस की सिर्फ एक लोकसभा सीट आई थी, इस वक्त भी कोलिजन नहीं हुआ है। आने वाले समय में MVA के लिए ये कोलिजन जरूरी है। कैमरा पर्सन किरण सपकाल के साथ मुस्तफ़ा शेख, aaj tak.